हेलो हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Shashi Kala Yadav, associate professor of home science, government college for women Hisar, आज आपके साथ Food Adulteration के बारे में बात करूंगी। खाद्य एवं पोषण के अंदर जो हमारी मिलावट की एक समस्या है, ये टॉपिक आज हमने e content for under graduate classes under the aegis of department of higher education Haryana के अंतर्गत आपके लिए तैयार किया है। इस टॉपिक के जो मुख्य ऑब्जेक्टिव है, उद्देश्य है, वो है खाद्य मिलावट क्या है, उसके प्रकारों के बारे में जानना, कॉमन भोजन के अंदर जो मिलावटें की जाती हैं, एडल्ट्रेंट्स जिनको कहते हैं, वो कौन-कौन से हैं और उनके हमारी सेहत के ऊपर क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, और साधारण मेथड जिनके द्वारा हम एडल्ट्रेंट्स की पहचान कर सकते हैं वो कौन से हैं, और उसके साथ-साथ भोजन को किस प्रकार से Food Adulteration से बचाया जा सकता है, इसके बारे में हमारी सरकार ने कौन से एक्ट पास किए हैं, उसके बारे में इस टॉपिक के अंदर हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं भोजन के अंदर मिलावट की। मिलावट क्या चीज़ है? इसका मतलब है कि भोजन के अंदर जो आमतौर पर कोई भी चीज़ मिलाई जाती है या उसमें से निकाल ली जाती है, यानी कि एडिशन या सब्सट्रैक्शन करना, जो कि उसके प्राकृतिक जो संरचना है या उसकी क्वालिटी है उसको अफेक्ट डालती है, उसको हम खाद्य पदार्थों की मिलावट कहते हैं। खाद्य पदार्थों की मिलावट के अंदर किसी चीज़ का मिलाना, निकालना या उसकी क्वालिटी के साथ छेड़छाड़ करना या कोई ख़राब वस्तु को बेचना या दूसरी ब्रांड के, के नाम से मिस ब्रांडिंग करना या फॉल्स लेबल के साथ बेचना या कोई जहरीले तत्व मिला करके बेचना, ये सब हमारे खाद्य पदार्थों की मिलावट के अंतर्गत आते हैं। किसी भी भोजन को मिलावटी जब कहा जाता है जब उसके अंदर कोई सब्सटेंस मिला दिया जाता है जिससे कि उसकी क्वालिटी हमारी सेहत के ऊपर असर डालती है या क्वालिटी घटिया हो जाती है। सस्ते या घटिया क्वालिटी के सब्सटेंसेस को पूरी रूप से, पूर्ण रूप से या उसके कुछ हिस्से को सब्स्टिट्यूट कर दिया जाता है या कोई वैल्यूएबल या जो ज़रूरी तत्व हैं उनको पूर्ण रूप से या उसका कुछ हिस्सा उस भोज्य पदार्थ में से निकाल लिया जाता है, जैसे कि दूध में से क्रीम का निकालना या असली चीज़ की नकल के रूप में, जैसे कि नारियल के जो रेशे हैं उनकी रंगाई करके और केसर के रूप में बेचना, ये इमिटेशन का उदाहरण है।
या कोई रंग या इस प्रकार से उनको ट्रीट करना जिससे कि उसकी जो दृश्यता है, अपीयरेंस है, उसमें सुधार आ जाता है और वो सब सब्सटेंस जो उसके अंदर ऐड किए गए हैं उसको सुंदर बनाने के लिए, दिखावट दिखावट को अच्छी बनाने के लिए वो हमारी सेहत को नुकसान पहुंचाते हैं। और कोई भी रीज़न जिसके कारण से जो क्वालिटी है वो बिलो स्टैंडर्ड हो जाती है, ये सभी एडल्ट्रेशन के कहा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं मिलावट के प्रकार। मिलावट आमतौर पर तीन प्रकार से होती है। सबसे पहली है इंटेंशनल एडल्ट्रेशन, यानी कि जानबूझकर की गई मिलावट। इसके अंदर जो मेन कारण है वो आर्थिक लाभ पाने के लिए मिलावट की जाती है। आमतौर पर sand, marble chips, stone, mud, filth, talc या चॉक पाउडर, पानी, खनिज लवण या कोई हार्मफुल कलर्स की मिलावट की जाती है। इस प्रकार की मिलावट को इंटेंशनल यानी कि जानबूझकर की जाने वाली मिलावट कहते हैं। दूसरी प्रकार की मिलावट है इंसिडेंटल, यानी कि अनजाने में जो मिलावट हो जाती है भोजन के प्रिपेयरिंग के टाइम में, प्रोसेसिंग, स्टोरेज या एक जगह से दूसरी जगह ले जाते समय या मार्केटिंग के दौरान प्रॉपर हाइजीनिक कंडीशंस के ना मेंटेन करने पर या प्रॉपर देखभाल नहीं करने के कारण से जो तत्व मिल जाते हैं, जैसे पेस्टिसाइड रेजिड्यूस, जो खेती की पैदावार होती है या उनको स्टोर किया जाता है उस दौरान कुछ इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स का इस्तेमाल किया जाता है, उसके कुछ अंश हमारे भोजन में आ जाते हैं, या स्टोरेज के टाइम जो रोडेंट्स वगैरह, चूहे वगैरह अनाज के भंडार में हो जाते हैं, वो अपने एक्सक्रीटा को हमारे अनाज के अंदर छोड़ देते हैं, या कीड़े मकोड़े सुरसी वगैरह हमारे भोजन में लग जाती हैं, उनके लार्वे हमारे भोजन में हो ऐड हो जाते हैं। ये सब अनजाने में हुए मिलावट के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है मेटेलिक एडल्ट्रेशन, जो कि हैवी मेटल्स के कारण से होती है, जैसे कि आर्सेनिक की मिलावट पेस्टिसाइड्स के माध्यम से, लेड का भोजन में मिलना पानी के द्वारा, या केमिकल इंडस्ट्रीज़ के एफ्लुएंट्स का मिलना, या टिन कैन के द्वारा मिलना जो स्टोरेज के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं उसमें कैन कैन के माध्यम से। नेक्स्ट बात करते हैं हम Food Adulteration की categories की। इसको Food Adulteration को हम तीन categories में डिवाइड कर सकते हैं, replacement, addition and removal. Replacement का मतलब है किसी इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट को, ऑथेंटिक कॉन्स्टिट्यूएंट को कम्प्लीटली या पार्शियली उस भोजन में से निकाल लेना, रिप्लेस कर देना उसकी जगह, उसकी इम्पोर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट की जगह जो लेस एक्सपेंसिव है, कम सस्ता जो चीज़ है उसको मिला देना, यानी महंगे पदार्थ को निकाल करके उस भोजन में से और सस्ते पदार्थ को उसकी जगह रिप्लेस कर देना, जिससे कि उस भोजन की जो क्वालिटी है वो डिटीरिएट हो जाती है। और ये चीज़ बिना ग्राहक को बताए या बिना लेबल पर मेंशन किए की जाती है। दूसरा है एडिशन, यानी कि किसी चीज़ को थोड़े से अमाउंट में नॉन ऑथेंटिक जो सब्सटेंस है उनको मिला दिया जाता है, जिससे कि जो इन्फीरियर क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं उनको अच्छा दिखाया जा सके। नेक्स्ट बात करते हैं रिमूवल की। Removal of authentic and valuable constituents without purchasers knowledge, यानी ग्राहक की नॉलेज में ये नहीं होता कि उसमें इसके अंदर से कुछ जो जेन्युइन तत्व थे वो निकाल लिए गए हैं, जैसे दूध में से क्रीम का निकाल लेना। नेक्स्ट बात करते हैं कि रीजंस क्या हैं जिनके लिए मिला खाद्य पदार्थों के अंदर मिलावट की जाती है। सबसे पहला रीजन जो है ज़्यादा धन कमाने के लिए या खाद्य पदार्थ की वॉल्यूम बढ़ाने के लिए, ताकि कम प्राइस पर वो चीज़ें दिखाई दें। या कई बार क्या होता है, किसी भोजन की कमी है, खाद्य पदार्थ की कमी है, लेकिन उसकी डिमांड ज़्यादा है। ख़ास तौर से जैसे गर्मियों के सीज़न में दूध की जो सप्लाई है वो कम हो जाती है और डिमांड ज़्यादा होती है, तो उस समय मैक्सिमम अडल्ट्रेशन की जाती है उस डिमांड को पूरा करने के लिए। नेक्स्ट है to cut down the product cost to meet the market competition, यानी कि मार्केट के कंपटीशन को में को पूरा करने के लिए और प्राइस को भी ज़्यादा ना बढ़ाने के लिए उसके अंदर मिलावट कर दी जाती है। Shortage of authentic ingredients at affordable price, कम कीमत पर जब जो जेन्युइन या सही प्योर प्रोडक्ट्स की कमी होती है तो उस समय भी मार्केट की डिमांड को पूरा करने के लिए मिलावट की जाती है। Shortage of qualified personnel and no updation of processing techniques, ये सब प्रोसेसिंग के दौरान जो अनइंटेंशनली जो मिलावट होती है उसका है कि जो क्वालिफाइड पर्सनल हमारे इंडस्ट्रीज़ में काम नहीं कर रहे हैं, कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें, और वो जो सही तरीके नहीं अपनाने के कारण से मिलावट उनके अंदर हो जाती है। Inadequate knowledge of consequences and associated food safety risk, यानी कि जो फ़ूड को हैंडल कर रहे हैं, उनको सही नॉलेज नहीं होने के कारण से उनको ये नहीं पता है कि जिस प्रकार से आप भोजन को ट्रीट कर रहे हैं, उससे उसके अंदर जो मिलावट हो जाएगी, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। उदाहरण के लिए जो किसान भाई हमारे खेती कर रहे हैं, सब्ज़ियाँ उगा रहे हैं, वो घिया के अंदर ऑक्सीटोसिन का इंजेक्शन लगाते हैं ताकि घिया के साइज़, जो कुकुरबिट्स का साइज़ है वो बढ़ जाए। लेकिन उनको उसका ये नहीं पता कि वो जो इंजेक्शन है उससे घिया का साइज़ तो बढ़ जाता है, लेकिन वो घिया हमारे लिए सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। Lack of awareness and updation of information on the adulteration related food safety outbreaks, यानी कि हमारे ग्राहकों को और जो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में या जो किसान भाई खेती कर रहे हैं उनको भी मिलावट का जो हमारे सेहत के ऊपर कितना नुकसान होता है उसके बारे में पूरी तरह से अपडेट नहीं किया जाता है। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो खाद्य पदार्थों की मिलावट है उसका क्या नुकसान है। सबसे पहला नुकसान तो ग्राहक को यही है कि उनको घटिया क्वालिटी की चीज़ के ऊपर ज़्यादा कीमत देनी पड़ती है, यानी कि उनको आर्थिक नुकसान है। उसके साथ साथ हमारी सेहत को भी नुकसान होता है और कई बार तो मिलावटी भोजन के खाने से मृत्यु तक हो सकती है। जैसे कि जो आर्जीमन ऑयल मिला हुआ सरसों का तेल इस्तेमाल करने से ड्रॉप्सी नाम का रोग हो जाता है। और इसी तरह से अगर खाद्य तेलों के अंदर ट्राइक्रिसिन फॉस्फेट की मिलावट है तो पैरालिसिस और डेथ तक भी हो सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कॉमन एडल्ट्रेंट्स और उनका हमारी सेहत के ऊपर क्या असर होता है। सबसे पहले हम मिल्क या दूध के बारे में बात करते हैं। दूध के अंदर बहुत प्रकार के तत्वों की मिलावट की जाती है और दूध एक ऐसा भोज्य पदार्थ है जिसको कि सभी आय वर्ग और आयु वर्ग के व्यक्ति इस्तेमाल करते हैं। बच्चा, बूढ़ा, महिला, पुरुष, बीमार सभी को इस ये दूध का सेवन करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम पानी की। पानी की मिलावट बहुत ही कॉमन मिलावट है। ये दूध की मात्रा को बढ़ाने के लिए की जाती है, जिसके कारण से दूध की जो पोषक मूल्य है वो कम हो जाता है और छोटे बच्चों के अंदर ये उनकी सेहत के ऊपर बुरा असर डालता है। दूसरा तत्व जो दूध के अंदर मिलाया जाता है वो है बेंजोइक एसिड और सैलिसिलिक एसिड। जब दूध को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट करते हैं तो दूध की सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए, क्योंकि दूध बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, तो उसको ठीक रखने के लिए उसके अंदर बेंजोइक एसिड और सैलिसिलिक एसिड मिला दिए जाते हैं। लेकिन इनके इस्तेमाल से अस्थमा और बच्चों के अंदर हाइपर एक्टिविटी का लेवल बढ़ जाता है।
डिटर्जेंट का इस्तेमाल दूध के अंदर झाग को बढ़ाने के लिए और दूध के सफ़ेदी और गाढ़ापन लाने के लिए किया जाता है, लेकिन ये हमारी पाचन प्रणाली के ऊपर और हमारे गुर्दों के ऊपर बुरा प्रभाव डालता है। यूरिया आमतौर पर दूध के अंदर सफ़ेदी लाने के लिए और दूध के गाढ़ापन करने के लिए, यानी कि S N F solids not fat की परसेंटेज को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन यूरिया की हमारे शरीर के अंदर ज़रूरत नहीं होती। ये एक वेस्ट पदार्थ है जो गुर्दों के माध्यम से हमारे शरीर से निष्कासित किया जाता है। जब दूध में यूरिया मिला हुआ दूध हम का सेवन करते हैं तो हमारे गुर्दों के ऊपर उसका यूरिया को निकालने का भार बढ़ जाता है और जिसके कारण से कई बार हमारे गुर्दे खराब हो जाते हैं। फॉर्मलिन का इस्तेमाल दूध की सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए किया जाता है और ये हमारे लीवर और गुर्दे दोनों के लिए खतरनाक है। स्टार्च का इस्तेमाल दूध की क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए और दूध के अंदर गाढ़ापन लाने के लिए, यानी कि एस एन एफ को मेंटेन करने के लिए सिंथेटिक दूध के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। स्टार्च मिले हुए दूध के कारण से डायरिया हो सकता है और डायबिटीज़ के मरीजों के लिए ये बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पानी और स्टार्च के टेस्ट की, कि दूध के अंदर अगर इनकी मिलावट है तो कैसे पता लगाएंगे। सबसे पहले पानी के लिए, अगर दूध में पानी मिला हुआ होगा तो उसके लिए टेस्ट करने के लिए दूध की कुछ ड्रॉप्स हम एक प्लेन और तिरछे सरफेस के ऊपर डालेंगे। अगर प्योर दूध होगा तो वो धीरे धीरे बहेगा और साथ में एक सफ़ेद रंग का निशान अपने पीछे छोड़ेगा, लेकिन अगर दूध के अंदर पानी मिला हुआ है तो वो तेज़ी से बहेगा और कोई भी निशान नहीं छोड़ेगा। नेक्स्ट है स्टार्च के लिए टेस्ट। इसके लिए दो एम एल दूध के अंदर दूध को एक टेस्ट ट्यूब में लेते हैं और उसके अंदर कुछ आयोडीन के घोल की बूंदें डालते हैं। अगर नीला रंग विकसित होता है, इसका मतलब है दूध के अंदर स्टार्च की मिलावट है। नेक्स्ट बात करते हैं डिटर्जेंट डिटेक्शन की दूध के अंदर। इसके लिए पाँच से दस एम एल दूध लेते हैं और उसके अंदर उतना ही मात्रा में पानी मिला करके उसको अच्छी तरह से हिलाते हैं, शेक करते हैं। अगर दूध के अंदर डिटर्जेंट की मिलावट होगी तो बहुत ही गहरा झाग बनेगा, लेकिन अगर दूध प्योर होगा तो उसके अंदर हल्का बहुत ही पतला सा झाग बनेगा जो कि मिला, मिला शेकिंग के कारण से उत्पन्न होता है। नेक्स्ट बात करते हैं घी की। घी के अंदर आमतौर पर घी एसेंस, ओलियो मार्जरीन या लार्ड और डिफरेंट टाइप के स्टार्चेस की मिलावट की जाती है। घी एसेंस का इस्तेमाल जो सस्ते तेल हैं उनके के अंदर मिला करके घी का फ्लेवर दे करके उनको प्योर घी के रूप में बेचा जाता है। और लेकिन इस प्रकार का जो घी है वो ना तो सॉलिडिफाई होता है नॉर्मल घी की तरह से और ना ही उसका जो टेक्सचर है वो दानेदार प्योर घी की तरह से होता है। जो एनिमल फैट है वो बटर के अंदर ऐड किया जाता है। पोटैटो, स्वीट पोटैटो और दूसरे प्रकार के स्टार्च भी घी के अंदर मिलाए जाते हैं ताकि घी की मात्रा बढ़ सके। अगर हम बात करें हेल्थ इफ़ेक्ट्स की तो घी की जो मिलावट है उसके कारण से कैंसर या हमारे गुर्दों की जो समस्याएँ हैं वो काफ़ी हो सकती हैं। अगर हम जो एडिबल ऑयल्स में या घी के अंदर आर्जिमन ऑयल मिलाया हुआ है घी के अंदर, और तो उस वो बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक हो जाता है हमारे लिए और ड्रॉप्सी नाम का रोग हमारे अंदर कर सकता है और इसके कारण से पैरालिसिस भी हो सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं एडिबल ऑयल्स की। एडिबल ऑयल्स के अंदर आमतौर पर आर्जिमन सीड्स को मिलाया जाता है सरसों के सीड के अंदर और आर्जिमन ऑयल को सरसों के तेल के अंदर मिलावट की जाती है। ऊपर दिए हुए कॉर्नर के अंदर आर्जिमन का पौधा है और उसके आर्जिमन के बीज भी दिखाए गए हैं ताकि स्टूडेंट्स को पहचान हो सके कि आर्जिमन का पौधा कैसा होता है। इसके साथ साथ जो खनिज तेल हैं उनकी मिलावट भी खाद्य तेलों के अंदर की जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हेल्थ इफ़ेक्ट्स की। जो ये मिलावट है खाद्य तेलों के अंदर, इसके कारण से एपिडेमिक ड्रॉप्सी और ग्लूकोमा हो सकता है आर्जिमन ऑयल की वजह से और खनि मिनरल ऑयल्स की वजह की मिलावट से कैंसर भी हो सकता है। आर्जिमन ऑयल को टेस्ट करने के लिए पाँच एम एल तेल के एक टेस्ट ट्यूब में लेते हैं और उसके अंदर पाँच M L hyd concentrated nitric acid मिलाया जाता है। अगर रेडिश ब्राउन कलर अपीयर होता है तो इसका मतलब है उसके अंदर आर्जिमन का तेल मिला हुआ है। नेक्स्ट बात करते हैं हम तुअर दाल, लड्डू, मिक्स स्पाइसेस या सेफरन। इनके अंदर आमतौर पर आर्टिफिशियल कलर्स जैसे कि जो नॉन परमिटेड कलर्स हैं, मेटलिन येलो, लेड क्रोमेट आदि मिलाए जाते हैं, जिसके कारण से ट्यूमर और कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। लेड क्रोमेट को टेस्ट करने के लिए पाँच ग्राम दाल के साथ में पाँच एम एल पानी लेकर के उसके अंदर कुछ ड्रॉप हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की डाली जाती हैं। अगर गुलाबी रंग विकसित होता है, इसका मतलब है उस खाद्य पदार्थ के अंदर लेड क्रोमेट की मिलावट की गई है।
हमारे अनाजों के अंदर और दालों के अंदर जैसे कि चावल है, गेहूँ है, बाजरा है, इनके अंदर आमतौर पर सैंड, ग्रिट्स, मार्बल पीसेस, साबुन या पत्थर, स्टोन के टुकड़े मिला दिए जाते हैं भार बढ़ाने के लिए और इनको हम विजुअली डिटेक्ट कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं शॉर्टिंग, हैंड पिकिंग या वॉशिंग के द्वारा। और आमतौर पर अगर चार परसेंट से ज़्यादा कंकड़ पत्थर हमारे अनाज या दालों में है तो इसका मतलब है वो जानबूझ करके मिलावट की गई है। और सैंड ग्रिट्स इस प्रकार की जो मिलावट है ये हमारी पाचन प्रणाली को नुकसान पहुंचाती है। नेक्स्ट बात करते हैं दालों के अंदर जो आमतौर पर केसरी दाल की मिलावट की जाती है, जैसे कि मसर की दाल है, चने की दाल है या बेसन है, इनमें केसरी दाल मिला दी जाती है। ये दाल जो लो इनकम ग्रुप के पीपल हैं, मध्य प्रदेश, बिहार, बंगाल या उत्तर प्रदेश में उनका स्टेपल फूड है। इस दाल के इस्तेमाल से लथाइरिज्म नाम का रोग हो जाता है, जिसके अंदर लोअर लिम्स के अंदर पैरालिसिस हो जाती है, घुटनों के अंदर, घुटनों के जो जॉइंट्स हैं, नी जॉइंट्स हैं, वो स्टिफ हो जाते हैं और एंकल्स और नी के जॉइंट्स में दर्द होने लग जाता है। ये बहुत ही हाईली कार्सिनोजेनिक है और स्टमक डिसऑर्डर्स करने का काम करती है। केसरी दाल की मिलावट को चेक करने के लिए 50 M L dilute H C L के अंदर, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के अंदर 10 ग्राम दाल का सैंपल लेते हैं और उसको 15 मिनट के लिए गर्म पानी के अंदर रखते हैं। अगर गुलाबी रंग विकसित होता है, इसका मतलब है उसके अंदर केसरी दाल की मिलावट है। बाजरा के अंदर आमतौर पर एर्गट जो एक फंगस है उसकी इन्फेस्टेशन हो जाती है और इस प्रकार का जो बाजरा सीड्स हैं वो हमारे नर्वस सिस्टम के को नुकसानदायक होते हैं। और इसको टेस्ट करने के लिए थोड़े से बाजरा के सीड्स को हम पानी के अंदर डालते हैं। जो इन्फेस्टेड सीड्स होंगे वो बाजरे पानी के ऊपर तैरने लग जाएंगे। चीनी और नमक के अंदर आमतौर पर chalk powder, white sand, washing soda, plastic crystals, urea, white या येलो कलर और स्टोन्स को की मिलावट की जाती है। चाक पाउडर का हमारे सेहत के ऊपर कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन लंबे समय तक अगर हम इसको श्वसन क्रिया में इनहेल करते हैं तो हमारे श्वसन की जो सिस्टम है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स हमें दे सकता है। वॉशिंग सोडा का इस्तेमाल से डायरिया, नोजिया और वॉमिटिंग हो सकती है। इनको टेस्ट करने के लिए थोड़े से चीनी या नमक को हम पानी के अंदर घोलते हैं। जो नमक और पानी है वो नमक या चीनी पानी के अंदर घुल जाता है, लेकिन जो मिट्टी या कंकड़ पत्थर है वो ज़मीन उस बोतल बॉटम के अंदर सेटल हो जाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं टी लीव्स की। चाय की पत्ती के अंदर आमतौर पर इस्तेमाल की हुई चाय की पत्ती या आर्टिफिशियल कलर्स या डाई का इस्तेमाल किया जाता है या आयरन फ्लेक्स का इस्तेमाल करते हैं वज़न बढ़ाने के लिए। और आमतौर पर जो मिलावट है वो जो खुली चाय पत्ती मार्केट में मिलती है उसमें ज़्यादा चांसेस होते हैं। उसके अंदर इस्तेमाल की हुई चाय पत्ती जो चाय के स्टॉल्स हैं वहाँ पर सूर्य के प्रकाश में सुखाई हुई पत्ती को कोलतार डाई के साथ डाई करके मिक्स कर दिया जाता है कुछ मात्रा में फ्रेश टी लीव्स के साथ। इस प्रकार की जो चाय पत्ती है वो हमें कैंसर और टेटनस का कारण बन सकती है। इनकी मिलावट को चेक करने के लिए अगर इस्तेमाल की हुई चाय पत्ती है तो उसकी मिलावट को चेक करने के लिए एक ब्लॉटिंग पेपर लेते हैं, उसको गीला करके उसके ऊपर चाय की पत्तियाँ डाल देते हैं। अगर रेडिश कलर डेवलप होता है तो इसका मतलब है चाय की पत्तियाँ इस्तेमाल की हुई हैं। आयरन फिलिंग्स को चेक करने के लिए एक मैग्नेट लेकर टी लीव्स के ऊपर से उसको घुमाते हैं। अगर उसमें आयरन फीलिंग्स होंगी तो वो मैग्नेट के साथ चिपक जाएंगी। नेक्स्ट बात करते हैं कॉफ़ी की। कॉफ़ी जो कि एक हाई सोसाइटी की ड्रिंक मानी जाती है, उसको भी मिलावट से के लिए नहीं बख्शा गया है। इसके अंदर आमतौर पर chicory powder, ground tamarind, date seeds या दूसरी प्रकार के स्टार्च जैसे मेज, सोयाबीन, शुगर ये सब मिला दिए जाते हैं। Tamarind seeds, date seeds powder जो है वो हमारे को डायरिया का कारण बन सकते हैं। चिकोरी पाउडर के कारण से स्टमक डिसऑर्डर, गिडीनेस और जॉइंट पेन्स हो सकता है। ग्राउंड कॉफ़ी के अंदर अगर कोई सस्ते इंग्रेडिएंट्स जैसे कि मेज़, सोयाबीन, शुगर इत्यादि मिलाई हुई है तो उनका कोई हमारी सेहत के ऊपर बुरा प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन वो कॉफ़ी की क्वालिटी और टेस्ट को ख़राब करने का कारक बनते हैं। मिलावट को चेक करने के लिए कॉफ़ी पाउडर को पानी में घोला जाता है। कॉफ़ी पाउडर ऊपर तैरने लग जाएगा, लेकिन जो मिलावट की गए तत्व हैं वो बॉटम के अंदर जमा हो जाते हैं। नेक्स्ट है चिली पाउडर। लाल मिर्च पाउडर के अंदर आमतौर पर Sudan red, red brick powder, grit, sand, dirt, sawdust या नॉन परमिटेड कलर्स जैसे कि रोडामिन बी का इस्तेमाल किया जाता है। Brick powder, sawdust stomach disorder करते हैं। सुडान डाई और रोडामिन बी ये दोनों कार्सिनोजेनिक हैं।
मिट्टी, ब्रिक पाउडर, सैंड और डर्ट को चेक करने के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च को हम पानी में घोलते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर ऊपर रह जाता है, लेकिन ये मिट्टी वगैरह नीचे जम जाती हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हम हल्दी पाउडर की। हल्दी पाउडर के अंदर आमतौर पर yellow aniline dye, non permitted colours जैसे कि मेटलिन येलो, टेपियोका स्टार्च और लेड क्रोमेट इत्यादि की मिलावट की जाती है। येलो एनिलीन डाई और नॉन परमिटेड कलर्स जैसे कि मेटलिन येलो, ये दोनों हमारी सेहत के लिए कार्सिनोजेनिक हैं, यानी कि कैंसर पैदा कर सकते हैं। टेपियोका स्टार्च के कारण से स्टोमक स्टमक डिसऑर्डर्स हो सकते हैं, यानी कि पेट खराब हो जाता है। लेड क्रोमेट को टर्मरिक पाउडर में अगर मिला दिया जाता है या और मसालों के अंदर मिलाते हैं तो उसके कारण से एनीमिया, पैरालिसिस, ब्रेन डैमेज और अबॉर्शन का कारण बन सकते हैं। काली मिर्च के अंदर आमतौर पर पपाया सीड्स, पपीते के बीज, हल्की क्वालिटी की काली मिर्च या मिनरल ऑयल में से कोट की हुई काली मिर्च की के साथ मिलावट की जाती है। पपाया सीड्स को चेक करने के लिए हम फिजिकली उनको देख सकते हैं। पपाया सीड्स के जो शेप है वो काली मिर्च से अलग होती है। वो सिकड़े हुए ओवल शेप के और ग्रीनिश ब्राउन या ब्राउनिश ब्लैक कलर के होते हैं। और अगर हम पपाया सीड्स को या लाइट पेपर को पानी के अंदर डालते हैं तो हमारे वो पपाया सीड्स ऊपर तैरते हैं हल्के होने के कारण, और जो हल्की काली मिर्च हैं वो भी अल्कोहल के अंदर या पानी के अंदर तैरती हैं। और जो पेपर मिनरल ऑयल से कोट की गई है उसके अंदर केरोसिन जैसी स्मेल आती है। कोरिएंडर पाउडर के अंदर आमतौर पर साडस्ट मिलाई जाती है और इसको चेक करने के लिए हम थोड़े से पानी के अंदर कोरिएंडर पाउडर को छिड़कते हैं। कोरिएंडर पाउडर नीचे जम जाता है, लेकिन जो साडस्ट है वो पानी के ऊपर तैरती रहती है। इस प्रकार से हम चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट है ग्रीन चिलीज, ग्रीन पीस और दूसरी सब्जियां, इनके अंदर आमतौर पर मेलाकाइट ग्रीन का इस्तेमाल किया जाता है। अगर ये ये केमिकल हमारी इन सब्जियों के माध्यम से लंबे समय तक इस्तेमाल किया जाए तो ये हमारी सेहत के लिए कार्सिनोजेनिक है। इसको चेक करने के लिए थोड़ा सा सैंपल को हम एक गीले ब्लोटिंग पेपर के ऊपर रखते हैं। अगर उसके अंदर ग्रीनिश कलर आता है, इसका मतलब है कि उसके अंदर मेलानाइट ग्रीन या किसी दूसरे आर्टिफिशियल रंग की मिलावट उन सब्जियों के ऊपर की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं मिठाइयों की। मिठाइयों पर आमतौर पर आर्टिफिशियल या नॉन परमिटेड कलर्स का इस्तेमाल या परमिटेड कलर्स का इस्तेमाल जो सेफ़ लिमिट है उससे ज़्यादा किया जाता है और जो कि हमारी सेहत के लिए allergy, hyper activity, liver liver damage, infertility, anaemia, cancer या बर्थ डिफेक्ट्स का कारण बन सकता है। इसके साथ साथ जो चांदी के वर्क लगाया जाता है उसकी जगह एल्यूमिनियम का वर्क का इस्तेमाल किया जा सकता है मिलावट के लिए और वो भी हमारी सेहत के लिए नुकसानदायक है, हमारे गुर्दों के ऊपर बुरा प्रभाव डालता है। नेक्स्ट बात करते हैं हनी के अंदर आमतौर पर गुड़, चीनी या कॉर्न सिरप का इस्तेमाल की मिलावट की जाती है और इनके इस्तेमाल के कारण से हम ओबेसिटी, डायबिटीज़ या आइज़ और नर्व्स का डैमेज हो सकता है। शहद के अंदर मिलावट को चेक करने के लिए एक कॉटन की बत्ती को शहद में डुबो करके उसको जलाया जाता है। अगर उस हम वो बत्ती सही प्रकार से जलती है, इसका मतलब है शहद के अंदर पानी की मिलावट नहीं है। अगर क्रैकिंग साउंड के साथ जलती है तो इसका मतलब शहद के अंदर पानी की मिलावट की गई है। नेक्स्ट है गुड़। गुड़ के अंदर आमतौर पर वॉशिंग सोडा की मिलावट की जाती है। इसको चेक करने के लिए थोड़े से गुड़ का घोल बना करके उसके अंदर कुछ बूंदें कंसनट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की डालते हैं। अगर उसके अंदर झाग बनते हैं, इसका मतलब वॉशिंग सोडा है और वॉशिंग सोडा हमारे पेट के लिए नुकसानदायक रहता है। मीट और फिश के अंदर आमतौर पर फॉर्मेलिन या दूसरी प्रकार के केमिकल्स की मिलावट की जाती है ताकि वो ये मीट और फिश लंबे समय तक फ्रेश रह सके, लेकिन ये हमारे सेहत के ऊपर बड़ा ही नुकसान डालती हैं, कैंसर, अस्थमा और हमारे त्वचा के रोग उत्पन्न कर सकती हैं। अनहाइजीनिक कंडीशंस के अंदर मीट और मीट के प्रोडक्ट को अगर तैयार किया जाता है तो फूड इन्फेक्शन का कारण या बुखार या चिल्स का कारण भी बन सकते हैं। मरकरी, जो मरकरी कंटेमिनेटेड फिश है उनके अंदर मरकरी अगर है तो वो हमारे को ब्रेन डैमेज, पैरालिसिस या डेथ का कारण भी बन सकती है। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमारी गवर्नमेंट ने prevention of food adulteration act 1954 के अंदर पास किया था और इस एक्ट को 1954 में पास करने के बाद 1964, 76 और 1986 के अंदर उसको अमेंड किया, उसके अंदर कुछ बदलाव किए। इस एक्ट का मेन मकसद इंश्योर करना कि प्योर और होलसम फ़ूड ग्राहक को मिले और प्रोटेक्ट करना कंज्यूमर्स को फ्रॉडुलेंट से और डिसेप्टिव ट्रेड प्रैक्टिसेस से। यानी कि ग्राहक को सही क्वालिटी का भोजन प्रदान करने के लिए ये एक्ट बनाया गया था। और इस एक्ट के अंदर अगर कोई मिलावट करता हुआ पकड़ा जाता है, मिलावट का केस प्रूव हो जाता है तो उसको छः महीने की जेल और एक हज़ार रुपये का जुर्माना है। अगर मिलावट किए हुए भोजन के कारण से किसी के कोई हेल्थ में नुकसान होता है या उसकी व्यक्ति की मौत हो जाती है तो मिलावटखोर को लाइफ इम्प्रिजनमेंट यानी कि आजीवन कारावास और पाँच हज़ार रुपये का जुर्माना है। इसके अलावा हमारी गवर्नमेंट ने कुछ और एक्ट्स भी पास किए हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम कोडेक्स एलिमेंट्रस, जो कि एफएओ और डब्ल्यू एच ओ का यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का ये एक स्टैंडर्ड तय करने वाले बॉडी है और भारत के अंदर भी इन्हीं के बेसिस पर स्टैंडर्ड्स तय किए जाते हैं। PFA जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, Agmark, Bureau of Indian Standards यानी आईएसआई और एफपीओ, ये तीनों स्टैंडर्ड्स भी फ़ूड के ऊपर अप्लाई किए जाते हैं जो कि भोजन की शुद्धता की गारंटी है। नेक्स्ट बात करते हैं एफएसएसएआई, ये फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया का लेटेस्ट फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के लिए 2006 में डेवलप किया गया था, जो कि Ministry of Health and Family Welfare Government of India के अंडर आता है। इसको क्रिएट करने का मेन उद्देश्य है साइंस बेस्ड स्टैंडर्ड्स भोज्य पदार्थों के लिए विकसित करना और उनको रेगुलेट करना, manufacturing, storage, distribution, sale, import हर लेवल के ऊपर सेफ और होलसम फूड ग्राहक को देने के लिए ये बॉडी बनाई गई है। इसके साथ साथ इसका मेन उद्देश्य है, पहले बहुत सारे मिनिस्ट्रीज फूड के संबंध में कार्य करती थी, लेकिन अब सभी इंडस्ट्री मिनिस्ट्रीज़ को और इंडस्ट्रीज़ को फूड से संबंधित को एक छत के अंदर, एक एक्ट के अंदर लाने के लिए ये बनाया गया है। नेक्स्ट बात करते हैं, इन सब चीज़ों को सुनने पढ़ने के बाद हम कह सकते हैं कि जो Food Adulteration है वो बहुत ही अनएथिकल और सोशल एविल है और उसके साथ साथ एक स्लो पॉइजन भी है, यानी कि धीमा जहर है। जो विभिन्न सर्वे हैं वो बताते हैं कि हमारे देश के अंदर एक तिहाई से ज़्यादा भोज्य पदार्थ मिलावट किए हुए हैं और जो हमारे सेहत के लिए स्लो पॉइजन का काम कर रहे हैं।
इन सब इतने सारे गवर्नमेंट के एक्ट्स बनाने के बाद भी, स्टैंडर्ड्स बनाने के बाद भी मिलावट का कार्य बड़े ज़ोर शोर से चल रहा है। इसलिए मैं आप सबसे यही कहूँगी कि जागो ग्राहक जागो। इसके साथ ही कुछ जो टॉपिक हमने डिस्कस किया है स्टूडेंट्स, उसमें से कुछ मल्टीपल और शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस और लॉन्ग क्वेश्चंस मैंने तैयार किए हैं जो कि इस चैप्टर से संबंधित हैं, ये आप करेंगे। और ये रेफरेंसेस दिए गए हैं आप लोगों के फर्दर स्टडी के लिए कि अगर आप इस टॉपिक को और ज़्यादा क्लियर करना चाहते हैं तो इन रेफरेंसेस के को भी आप फर्दर स्टडी कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ कि आज का ये टॉपिक आपको समझ आया होगा। अगर समझ आया है तो आप अपने और सभी साथियों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। Good luck for exams. Thank you for watching this video with great.